प्रिय विद्यार्थी साथियों, वर्ष 2017 में मध्यप्रदेश में पटवारी के पद बड़ी संख्या में विज्ञापित हुए थे। राजस्व व्यवस्था में पटवारी की भूमिका भी बड़ी महत्वपूर्ण होती है। वेतन और मान सम्मान भी बहुत अच्छा मिल जाता है। ऐसे में अनेक युवा पटवारी बनना चाहते हैं। प्रायः प्रतिदिन वे हमसे संपर्क करके अपनी जिज्ञासाएँ व्यक्त करते हैं कि पटवारी कौन बन सकता है, परीक्षा कैसे होती है, क्या साक्षात्कार भी होता है, क्या पी जी डी सी ए करना आवश्यक है, तैयारी कैसे करना है, सिलेबस क्या है, आदि आदि। यह वीडियो इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको उपलब्ध करवा देगा। उत्तर देने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर मधुसूदन चौबे सर। लेकिन उसके पहले एक और आवश्यक बात, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन भी पुश कर दीजिए ताकि सभी महत्वपूर्ण वीडियो आप तक पहुंचते रहें। सर, आपका इस चैनल में स्वागत है। कृपया हमारे विद्यार्थी साथियों को पटवारी चयन प्रक्रिया के बारे में जानकारी दीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रीति गुलवानिया जी जी और चैनल। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पटवारी पद के प्रति युवाओं में ज़बरदस्त आकर्षण है। इसका एक कारण तो यही है कि यह पद महत्वपूर्ण है, बड़ी अच्छी भूमिका निभाने का अवसर मिलता है, फील्ड पर चुनौतियाँ भी रहती हैं और युवा वर्ग उन चुनौतियों का सामना करने के लिए तत्पर भी रहता है। साथ ही साथ कुछ समय पहले यानी 2017 की वैकेंसी के आधार पर बड़ी संख्या में जो युवा पटवारी के रूप में पदस्थ होकर कार्य कर रहे हैं, वह भी परवर्ती युवाओं के रोल मॉडल बन गए। इसलिए अनेक युवा हमसे पूछते हैं। तो चलिए, जैसा प्रीति जी जी ने कहा, उन तमाम प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश इस वीडियो में हम करते हैं। पटवारी पद पर चयन के लिए आपको एक परीक्षा देनी होती है। यह परीक्षा ऑनलाइन होती है। इस परीक्षा का आयोजन पीईबी यानी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा समय-समय पर किया जाता है। 2017 के बाद अब पुनः यह परीक्षा प्रतीक्षित है और जैसे ही सरकार के द्वारा पद पीईबी के पास पहुंचा दिए जाएंगे, वैसे ही पीईबी के द्वारा विज्ञापन जारी किया जाएगा और परीक्षा आयोजित की जाएगी।
इस चैनल का आपको यह सुझाव है, यदि आपका लक्ष्य पटवारी बनना है तो 2017 की परीक्षा पद्धति के आधार पर अपने आप को तैयार कर लीजिए। अभी से मेहनत कीजिए और पूरी तरह से इस स्थिति में आ जाइए कि अगर परीक्षा उसी पैटर्न पर होती है तब तो आप बहुत बढ़िया प्रदर्शन कर ही लेंगे, और यदि परिवर्तन होता भी है तो बहुत कम, नाम मात्र का ही परिवर्तन होने वाला है। अतः इस वीडियो में आपको जो भी सुझाव और पैटर्न के बारे में बताया जाता है, आप उसके लिहाज से पढ़ाई चालू कर दीजिए, बशर्ते कि आप वाकई में इस परीक्षा में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं। अगर आप वैकेंसी की प्रतीक्षा करेंगे तो वो वैकेंसी में समय भी लग सकता है, और वैकेंसी आने के बाद और परीक्षा तिथि के बीच में बहुत कम अवधि होती है और तब आप अपनी तैयारी को बहुत गहराई नहीं प्रदान कर पाएंगे। प्रतिस्पर्धा बहुत होती है। अतः आप इस वीडियो को देखना प्रारंभ चूंकि कर चुके हैं तो इसी संकल्प के साथ इस वीडियो को आगे देखते जाइए कि हम इस वीडियो की समाप्ति के पश्चात से ही परीक्षा की तैयारी में जुट जाएंगे। देखिए, पटवारी का जो पद होता है उसकी संख्या जिले के हिसाब से अलग-अलग होती है। मध्यप्रदेश में इस समय बावन जिले हैं और प्रत्येक जिले में पटवारियों की नियुक्ति की जाती है और प्रत्येक जिले के आकार, जनसंख्या आदि के आधार पर उस जिले में लगने वाले पटवारियों की संख्या सुनिश्चित होती है। तो जब वैकेंसी निकलती है तो उसमें जिलेवार पदों की संख्या का उल्लेख किया जाता है, जैसे बड़वानी जिले के पद या खंडवा जिले के पद या झाबुआ जिले के पद। तो उस लिहाज से यह वैकेंसी निकलती है। तो अब आपको किस ज़िले में काम करना है उस ज़िले को आप सर्वोच्च प्राथमिकता दे देंगे, आगे इस पर और चर्चा करेंगे। और जिन ज़िलों में आप आ, आगे के क्रम पर काम करना चाहेंगे उनको बाद में हम वरीयता दे देंगे। इसके बारे में और स्पष्टता से हम बातचीत करेंगे। पहली बात ये क्लियर हो गई कि जिलेवार पदों की संख्या विज्ञापित होती है। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, क्या-क्या योग्यताएं होती हैं, उस पर अपन बात कर लेते हैं। पटवारी बनने के लिए जो परीक्षा होती है उसमें शामिल होने के लिए यह आवश्यक है कि आप मध्यप्रदेश के मूल निवासी हों। स्पष्ट है कि ये पद मध्यप्रदेश के मूल निवासियों के लिए ही है। ऐसी व्यवस्था 2017 में थी।
शैक्षणिक योग्यता कितनी होनी चाहिए, कौन इस परीक्षा में बैठ सकता है? पहले कक्षा बारहवीं के आधार पर इस परीक्षा में बैठने का मौका मिलता था, लेकिन अब यह व्यवस्था हो गई कि किसी भी विषय में किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से यदि आपने स्नातक यानी ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त की है तो आप इस परीक्षा में बैठने के लिए पात्र माने जाएंगे। यानी कम से कम आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ग्रेजुएशन की डिग्री का मतलब अपन समझते हैं कि BA, BCom, BSc, BHSc, BBA, इस तरह की जो डिग्रीज होती हैं इनको हम ग्रेजुएशन की डिग्री कहते हैं। यदि आपने किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन किया है तो आप इस परीक्षा में बैठ सकेंगे। क्या इस परीक्षा में बैठने के लिए पीजीडीसीए या डीसीए जैसी डिग्रियां भी ज़रूरी है, ऐसा अध्ययन भी ज़रूरी है? यह प्रश्न प्रीति गुलवानिया जी जी ने इस वीडियो की भूमिका में रखा था। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि पीजीडीसीए या डीसीए की ज़रूरत 2017 की वैकेंसी में नहीं थी, बल्कि उसमें यह रखा गया था कि अभ्यर्थी को सीपीसीटी पास होना आवश्यक है। सीपीसीटी क्या होती है इसके बारे में यदि आप नहीं जानते हैं और पटवारी बनने का आप सोच रहे हैं तो सीपीसीटी के बारे में जान लीजिए और आज ही से सीपीसीटी की भी तैयारी शुरू कर लीजिए। कहाँ से जानेंगे सीपीसीटी के बारे में? सीपीसीटी के बारे में जानने के लिए आपको और कहीं नहीं जाना पड़ेगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको सीपीसीटी का पूरा विस्तार से उल्लेख एक वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। यहीं पर आपकी सारी आवश्यकताएं पूर्ण हो रही है। तो सीपीसीटी होना चाहिए और ग्रेजुएशन होना चाहिए। क्या परीक्षा का फॉर्म भरते समय हमारे पास सीपीसीटी होना चाहिए? यानी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेशन टेस्ट हमने सीपीसीटी उस समय पास होना चाहिए जब हम परीक्षा के लिए आवेदन कर रहे हैं? नहीं। अगर आप उस समय सीपीसीटी हैं तो बहुत बढ़िया बात है, वेल डन। अगर आप नहीं हैं, ग्रेजुएशन के आधार पर परीक्षा का फॉर्म भर देंगे 2017 की व्यवस्था के लिहाज से। परीक्षा का फॉर्म आपने भर दिया, आप सिलेक्ट हो गए, मान लीजिए आपने मेहनत की, पटवारी के पद पर आप चयनित हो गए। चयनित होने के दो वर्ष के अंदर आपको सीपीसीटी उत्तीर्ण करनी होगी। यदि आप दो वर्ष के अंदर सीपीसीटी उत्तीर्ण कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, वरना उल्लेख तो ऐसा किया गया है कि सीपीसीटी आप दो वर्ष में नहीं कर सकेंगे तो आपकी सेवाएं जारी नहीं रह पाएंगी।
तो हमारा आपसे अनुरोध है कि सीपीसीटी पर ध्यान दे दीजिए, उसकी भी तैयारी शुरू कीजिए। ठीक है, तो ये हो गई शैक्षणिक योग्यता। आयु सीमा कितनी होनी चाहिए इस परीक्षा में बैठने के लिए? तो कम से कम आपकी आयु 18 वर्ष होनी चाहिए, कम से कम आपकी आयु 18 वर्ष होना चाहिए। और अधिक से अधिक आयु कितनी हो सकती है? तो अधिक से अधिक आयु हो सकती है सामान्य वर्ग के या अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए 40 वर्ष, यानी बहुत आपके पास समय रहेगा। 18 वर्ष से 40 वर्ष की आयु के बीच में आप इस परीक्षा में बैठ सकते हैं। लेकिन अब अगर अपने को ये पता करना हो कि क्या आयु सीमा में कुछ छूटे भी हैं, क्या 40 साल के बाद भी इस परीक्षा में बैठा जा सकता है, तो हाँ जी, बैठा जा सकता है। कैसे बैठा जा सकता है? मध्य प्रदेश के जो मूल निवासी है ना, उनके लिए सामान्य प्रशासन विभाग ने आयु सीमा के संबंध में कुछ प्रावधान किए हैं और इस प्रावधान के लिहाज से पदों को दो भागों में बांटा गया है। एमपीपीएससी के माध्यम से जो पद भरे जाते हैं उसमें मध्य प्रदेश के मूल निवासियों की अधिकतम आयु सीमा कितनी होगी, एक सारणी इस तरह से। दूसरी सारणी मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अलावा जो अन्य भर्ती अभिकरण है जैसे पीईबी, उनके द्वारा जो परीक्षा ली जाती है और उनके माध्यम से चयन होता है, उसमें अधिकतम आयु सीमा कितनी हो सकती है। अब चूंकि पटवारी पद की परीक्षा मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा न ली जाकर पीईबी के द्वारा ली जाती है, तो मैं आपको वह बताने जा रहा हूं कि आपको और छूट आयु सीमा में कहां मिल सकती है। साथ ही आप स्क्रीन पर तुलनात्मक पूरी तालिका देख पाएंगे। एक तरफ आपको एमपीपीएससी के पदों के लिए और एक तरफ अन्य पदों के लिए भी दिखाई दे रहा है। देखिए, पुरुष आवेदक अनारक्षित वर्ग के हैं, जैसा भी बताया, अधिकतम 40 वर्ष की आयु तक पटवारी पद के लिए परीक्षा में बैठ सकते हैं। महिला आवेदक है अनारक्षित वर्ग की, अगर महिला आवेदक है तो वो अधिकतम 45 वर्ष की आयु तक परीक्षा में बैठकर अपने करियर को बनाने का प्रयास कर सकती है। पुरुष और महिला आवेदक, ऐसे पुरुष और महिला आवेदक जो शासकीय, निगम, मंडल, स्वशासी संस्था के कर्मचारी हैं या नगर सैनिक हैं, ऐसे समस्त लोग भी अधिकतम 45 वर्ष की आयु तक परीक्षा में बैठ सकेंगे। और अगर अपन बात करें कि पुरुष और महिला आवेदक जो आरक्षित वर्ग के हैं, अर्थात अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग, वह 45 वर्ष की अधिकतम आयु तक परीक्षा में बैठ सकेंगे।
समझ पा रहे होंगे आप, तालिका में देख भी पा रहे हैं। एक और तालिका है के अंदर एक और कॉलम है कि पुरुष तथा महिला आवेदक जो आरक्षित वर्ग के हैं, लेकिन शासकीय, निगम, मंडल, स्वशासी संस्था के कर्मचारी तथा नगर सैनिक हैं, ऐसे सभी के लिए अधिकतम 45 वर्ष की आयु सीमा तय की गई। यानी आयु सीमा की दृष्टि से आपके पास पर्याप्त समय रहेगा, आप इसमें अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। इस वीडियो को अगर ऐसे व्यक्ति देख रहे हैं जिन्होंने पढ़ाई छोड़ दी है और अब उन्हें लगता है कि वो 35 या 40 वर्ष से आगे बढ़ गए हैं और वे इस क्राइटेरिया में आते हैं और उनका भी कहीं सपना है पटवारी बनकर व्यवस्थाएँ देखना, सेवा करना और आय अर्जित करना, सम्मान अर्जित करना, तो हमारा अनुरोध है कि आप उम्र के बंधन को पीछे छोड़ते हुए पढ़ाई पर पुनः अपने आप को फोकस कर दीजिए। एक बार फिर ऊर्जा से भर जाइए। पर्याप्त आयु सीमा यहाँ पर हमें दिखाई देती है। चलिए और आगे अपन बढ़ें कि अब इसके अंदर किस तरह से परीक्षा होगी। ये जो परीक्षा होगी, इस परीक्षा को अपन आ, कुछ भागों में बांट सकते हैं। जैसे चयन के पहले होने वाली परीक्षा, जिसके आधार पर आपका चयन होगा, और जब आपका चयन हो जाएगा तो उसके बाद भी आपको क्या किसी परीक्षा से गुजरना पड़ेगा, उसकी बात भी अपन करेंगे। सबसे पहले अपन चयन के लिए होने वाली परीक्षा की बात कर लेते हैं। ये जो परीक्षा होगी ये ऑनलाइन परीक्षा होगी और ऑनलाइन परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रणाली पर आधारित होगी। सौ अंकों के लिए सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। ऑनलाइन पैटर्न पर आपको कंप्यूटर से उन प्रश्नों के उत्तर देना है और इस तरह से आप यह परीक्षा दे सकेंगे। चलिए ऑनलाइन परीक्षा भी देंगे। ऑनलाइन परीक्षा में अभ्यस्त होने के लिए ज़रूरी है कि आप पीईबी की वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर कुछ मॉक टेस्ट दे रखे हैं, आप उनकी प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ऑनलाइन परीक्षा देने का आपको अभ्यास हो जाएगा और परीक्षा के दिन आप बहुत तेज़ी से पूरी प्रणाली का संचालन कर सकेंगे, कुछ भी नया नहीं लगेगा। मॉक टेस्ट का लाभ उठाइए। चलिए ऑनलाइन परीक्षा के लिए हम तैयारी क्या करें, यानी सिलेबस क्या है, सिलेबस की अपन बात कर लेते हैं। आपका जो पाठ्यक्रम है पटवारी चयन के लिए होने वाली लिखित परीक्षा का जो ऑनलाइन होगी, उसका जो पाठ्यक्रम है वह पांच खंडों में बटा हुआ है।
पहला खंड सामान्य ज्ञान का है, दूसरा भाग सामान्य गणित व सामान्य अभिरुचि का है, तीसरा भाग सामान्य हिंदी का है, चौथा भाग ग्रामीण अर्थव्यवस्था एवं पंचायती राज का है और पांचवा तथा अंतिम भाग कंप्यूटर विज्ञान का है। आपके पाठ्यक्रम में केवल ऐसे भाग के शीर्षक हमें अभी दिखाई दे रहे हैं जो आपके सामने हम प्रस्तुत कर रहे हैं। आगामी किसी वीडियो में हम इस सिलेबस के अंदर हमें क्या-क्या और पढ़ना चाहिए उस पर भी चर्चा करेंगे। सामान्य ज्ञान जैसा आप जानते हैं कि इतिहास, भूगोल, राजनीति, अर्थव्यवस्था, खेलकूद, करंट इवेंट्स, ये सब चीज़ें इसमें आती हैं। अगर अपन बात करें या सामान्य अभिरुचि की बात करें तो इसमें अपन संख्या पद्धति, औसत के सवाल, प्रतिशत, लाभ हानि, समय, गति, इस तरह के जो सवाल होते हैं सामान्य गणित के अंतर्गत आते हैं। सामान्य हिंदी में हिंदी की व्याकरण है, विलोम शब्द हैं, पर्यायवाची शब्द, समानार्थक शब्द, ये सब मिलकर सामान्य हिंदी बनती है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में कृषि, पशुपालन, लघु और कुटीर उद्योग और पंचायती राज तो हम समझते ही हैं कि त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली, जिसमें ग्रामीण स्तर पर, विकासखंड स्तर पर और जिला स्तर पर पंचायतों की व्यवस्था होती है। कंप्यूटर विज्ञान की जहाँ तक बात करें तो कंप्यूटर का सामान्य परिचय और कंप्यूटर से किए जाने वाले सामान्य कार्यों पर आधारित सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। तो ये आपका सिलेबस है जिसकी एक झलक हमने आपके सामने प्रस्तुत कर दी है। चलिए तैयारी कर लेंगे इस सिलेबस के आधार पर। क्या ऐसा है कि चयन के लिए कोई न्यूनतम अंक लाना ज़रूरी है? अगर न्यूनतम अंक लाएंगे तभी हम मेरिट लिस्ट में शामिल होंगे। तो हाँ, बिल्कुल ठीक बात आप समझ पा रहे हैं कि पटवारी चयन परीक्षा में अगर आप बैठते हैं तो आपको न्यूनतम निर्धारित अंक लाना ज़रूरी है। अगर उतने अंक आप नहीं लाए तो आप प्रतिस्पर्धा से बाहर हो जाएंगे। कितने न्यूनतम अंक हमको लाना पड़ेगा? तो यदि आप अनारक्षित वर्ग के हैं तो 50% न्यूनतम अंक लाना होगा, और अगर आप आरक्षित वर्ग के हैं, अनुसूचित जाति, जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग के, तो न्यूनतम 40% अंक लाना पड़ेगा। इसका क्या मतलब है? इसका सीधा सा मतलब यह है कि कुल अंक हैं 100, आप अनारक्षित वर्ग के हैं तो कम से कम 50 अंक आना चाहिए, आरक्षित वर्ग के हैं तो कम से कम 40 अंक आना चाहिए। तो क्या 50 या 40 अंक अगर हमारे आ जाते हैं तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। सिलेक्शन के लिए आपको मेरिट लिस्ट में आना पड़ेगा।
मेरिट लिस्ट का क्या मतलब है? प्रत्येक जिले के हिसाब से पदों की संख्या होगी और फिर पदों की संख्या के हिसाब से मेरिट लिस्ट बनेगी और मेरिट लिस्ट बनेगी कि आप में से जो अभ्यर्थी ज़्यादा से ज़्यादा अंक लाएंगे उनको क्रम से जमा जमाते चले जाएंगे और पदों की संख्या के हिसाब से उसको एक जगह रोक दिया जाएगा। मान लीजिए कि कुल सौ पद हैं, तो जो सौ अधिकतम अंक लाने वाले अभ्यर्थी होंगे वो मेरिट में आ गए, सौ सौ पद के हिसाब से उनका चयन हो जाएगा, बाद वालों का चयन नहीं होगा, चाहे वो क्वालिफाइंग अंक ले आए। तो क्या करें फिर हम? सबसे पहली आवश्यकता तो क्वालिफाई हो, क्वालिफाई नहीं होंगे तो हम वैसे ही बाहर हो जाएंगे। क्वालिफाई होने के साथ साथ अधिकतम अंक लाने की कोशिश करें। अधिकतम कितने? सौ अंकों की परीक्षा है तो आप कोशिश कीजिए कि उसके आसपास पहुंच जाएं, अस्सी, नब्बे, पंचानवे, इस तरह से अधिकतम अंक आप लाने की कोशिश कीजिए ताकि क्वालिफाई होने के बाद आप मेरिट लिस्ट में भी आ सकें। ऐसा सब कुछ आप करते हैं, परीक्षा दे देते हैं, अच्छे प्रदर्शन कर देते हैं, रिजल्ट आ जाता है और आप मेरिट में आकर सिलेक्ट हो जाते हैं। अब सिलेक्ट हो जाने के बाद क्या होगा? सिलेक्ट हो जाने के पश्चात एक तो आपको सीपीसीटी की अर्हता नहीं पूरी की है तो उसको पूरा करना पड़ेगा। दूसरा, आपकी ट्रेनिंग होती है। जो 2017 की बैच थी जिसमें हमारे विद्यार्थी अंतिम मौर्य ने भी सफलता प्राप्त की थी, और अंतिम मौर्य से चर्चा करने पर पता चला कि जब हमारा सिलेक्शन हो गया और जब सारी औपचारिकताएं पूरी हो गई, दस्तावेजों का सत्यापन हो गया और हमें बुला लिया गया। जब हमें बुलाया गया तो हमें चार महीने का सैद्धांतिक प्रशिक्षण दिया गया। किसी एक स्थान पर बुलाकर वहाँ पर सारे चयनित अभ्यर्थियों को बुलाकर जो पटवारी के रूप में का किए जाने वाले कार्य हैं, उनसे संबंधित जो कानून है, मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता है, उनके बारे में चार महीने तक थ्योरेटिकल क्लासेस चली। चार महीने में कोर्स पूर्ण कर दिया गया। उसके पश्चात हमको प्रैक्टिकल अध्ययन के लिए किसी तहसील पर भेज दिया गया, जहां पर हम लोगों ने दो महीने स्पॉट पर रहकर काम सीखा और साथ ही साथ हम फील्ड पर भी गए। इस तरह से छः महीने की ये ट्रेनिंग हुई। इस ट्रेनिंग के बाद एक और परीक्षा होती है, विभागीय परीक्षा। उस विभागीय परीक्षा को उत्तीर्ण करना होता है। विभागीय परीक्षा लिखित भी होती है और साथ ही साथ में प्रैक्टिकल परीक्षा भी होती है। उसको भी जब आप उत्तीर्ण कर लेते हैं, अच्छे से ट्रेनिंग दी जाती, अच्छे से सिखाया जाता है, तो बहुत स्वाभाविक है कि आप उस परीक्षा को उत्तीर्ण कर लेंगे। बट परीक्षा तो परीक्षा ही होती है, किसी भी परीक्षा को हल्के में नहीं लेना चाहिए। तो जब आप लिखित परीक्षा में पास हो जाएं पीईबी की, और जब आप सैद्धांतिक ट्रेनिंग के लिए और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए जाएं तो बहुत ध्यान से उसको देखें, सुने, समझें, नोट्स बनाएं और जब परीक्षा हो तो उसमें अच्छा प्रदर्शन करके उसको उत्तीर्ण कर लें।
यह सब कर लेने के बाद आपको पटवारी हल्का प्रदान किया जाता है। पटवारी हलके से तात्पर्य सामान्यतः यह होता है कि एक पंचायत क्षेत्र में एक पटवारी हलका माना जाता है। अन्य शब्दों में कहें तो एक पंचायत क्षेत्र को एक पटवारी हलके के रूप में मान्यता है और एक पटवारी हलके में एक पटवारी की नियुक्ति होती है। तो आपको इस तरह से एक क्षेत्र मिल जाएगा जिसको हलका कहा जाता है। आपके हलके में कितने गांव होंगे यह इस बात पर निर्भर करेगा कि उस पंचायत में कितने गांव हैं। किसी पंचायत में एक गांव हो सकता है, किसी में दो या दो से अधिक गांव भी हो सकते हैं। उस पंचायत की परिधि में जितने गांव होते हैं सामान्यतः वो एक पटवारी हलके के अंतर्गत आते हैं। वहाँ पर आपको व्यवस्था देखना है, काम क्या करने होते हैं। पटवारी साहब के जो काम होते हैं वो काम भूमि से संबंधित होते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर अपन कहें तो भूमि का बंटवारे से संबंधित प्रकरण होते हैं, भूमि के नामांतरण से संबंधित मामले हों या भूमि का अतिक्रमण कर लिया गया हो किसी के द्वारा, उससे संबंधित मामले हों, इन मामलों का निपटान किया जाता है पटवारी साहब के द्वारा। ये जो सारी प्रक्रियाएं होती हैं आजकल इसमें कंप्यूटरीकरण हो गया है, तो कंप्यूटर का ही ज़्यादातर उपयोग होता है। और आप यानी पटवारी साहब जो होते हैं वो भू राजस्व से संबंधित भू अभिलेखों का संधारण भी करते हैं। ये सब उनके कार्य की परिधि में आता है। इस तरह से बहुत स्वाभाविक है कि बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। भूमि से संबंधित मामले सब देखने होते हैं, कई तरह के विवाद आते हैं और कई बार कुछ पेचीदगी स्थितियां भी बन जाती है, पंचनामा जैसा बनाने की स्थितियां भी आती हैं। तो ये सब कार्य आपको करने को मिलेंगे और आप इस भूमिका को अच्छे से निभा सकेंगे। तो इस तरह से ये पूरी व्यवस्था आप जान पाए हैं, कौन परीक्षा करता है, कौन परीक्षा में बैठ सकता है, परीक्षा का पैटर्न क्या होता है, परीक्षा का सिलेबस क्या है, चयनित हो जाने के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए और फिर उसके बाद चयनित हो गए तो हमें किन प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ेगा और बाद में हमें क्या-क्या कार्य करने होंगे। ये सारे मुख्य बिंदुओं पर बात हो गई है। परीक्षा की तैयारी के लिए कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, क्या कार्यनीति अपनानी चाहिए, इसकी बात हम अगले वीडियो में करेंगे। पटवारी पद के चयन के लिए वीडियो की श्रृंखला इसके बाद भी जारी रहेगी। मुझे बोलने का अवसर देने के लिए प्रीति गुलवानिया जी जी जो इस चैनल की संचालक है, उनका बहुत बहुत आभार। चैनल का भी बहुत बहुत आभार। वीडियो बनाने वाले युवा साथियों के परिश्रम को एक बार पुनः सैल्यूट और आप सभी को शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने सरल शब्दों में क्रमबद्ध ढंग से बता दिया कि कोई भी युवा पटवारी बनने के अपने सपने को कैसे पूरा कर सकता है।
तो यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी ही महत्वपूर्ण सूचनाओं और जानकारियों के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन भी पुश कर दीजिए। हमारी मेहनत बनेगी आपकी सफलता का आधार। Best of luck.